हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका victory over study पर। मैं आज आपके लिए civics से रिलेटेड कुछ फैक्ट लाई हूँ जो कि fundamental rights है। फ्रेंड्स, आज हम fundamental rights पे के टॉपिक पे बात करने वाले हैं, जिसे हिंदी में मौलिक अधिकार कहते हैं। हम सभी इस fundamental rights से परिचित हैं। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि क्या है ये मौलिक अधिकार और हमें मौलिक अधिकार, कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। तो मनुष्य के जीवन के सर्वांगीण विकास के लिए हमें संविधान द्वारा जो स्वतंत्रता और सुविधा प्राप्त है उसे ही मौलिक अधिकार कहते हैं। फ्रेंड्स, हमारे सर्वांगीण विकास के लिए स्वतंत्रता और सुविधा की आवश्यकता होती है। बिना स्वतंत्रता के कोई भी मनुष्य अपना विकास वहाँ तक नहीं कर सकता जहाँ तक कि ऐसे मतलब हमें जो राइट्स मिले हैं इसके ज़रिए हम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसीलिए हमें सात मौलिक अधिकार, जब हमारा संविधान बना था तो हमको सात मौलिक अधिकार प्राप्त थे, जिसमें कि एक संपत्ति का था, जो कि अब चौवालीसवें संशोधन के द्वारा उसको हटा दिया गया क्योंकि उसमें कुछ विवाद थे। तो आइए जानते हैं कि अब हम आ, हमारे जो छह मौलिक अधिकार हैं वो कौन से हैं, क्योंकि जो सातवां मौलिक अधिकार था, हमें सात मौलिक अधिकार प्राप्त थे, जिसमें से एक हमारा हट गया है। तो अब वर्तमान समय में हमें छह मूल अधिकार प्राप्त हैं, जो कि इस प्रकार हैं। फ्रेंड्स, आपका जो पहला मूल अधिकार है वो है अनु समानता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद चौदह से अठारह तक है। अनुच्छेद को इंग्लिश में आर्टिकल कहते हैं। तो ये जो समानता का अधिकार है हमें आर्टिकल 14 से 18 तक प्राप्त है, यानी कि आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 17, आर्टिकल 18, इन सब में हमें समानता के अधिकार प्राप्त हैं। और दूसरा आपका है स्वतंत्रता। स्वतंत्रता का स्वतंत्रता का अधिकार आपको आर्टिकल 19 से आर्टिकल 20 तक प्राप्त है। तीसरा आपका आता है शोषण के विरुद्ध, ये आपका आर्टिकल 23 से 20 तक 4 तक प्राप्त है। चौथा आपका आता है धार्मिक स्वतंत्रता, जो कि हमें आर्टिकल 25 से 28 तक मिले हैं। पांचवा आता है संस्कृति एवं शैक्षिक, जो कि आर्टिकल 29 और twenty twenty nine sorry twenty nine and thirty में इसका जिक्र है। छठवां आपका आता है संवैधानिक उपचारों का, जो कि आर्टिकल 32 में है। फ्रेंड्स, आपको ये जो पांच मूल अधिकार इसके पहले, संवैधानिक उपचार के पहले जो आपको पांच मूल अधिकार प्राप्त है, इन सभी मूल अधिकारों की जो रक्षा का कार्य है वो संवैधानिक उपचारों में होता है, यानी कि आर्टिकल थर्टी टू में।
फ्रेंड्स, अगर ये जो स्वतंत्रता, समानता, शोषण के विरुद्ध धार्मिक और शैक्षिक एवं संस्कृति, ये जो भी अधिकार आपको प्राप्त हैं, अगर इसमें आपको किसी भी प्रकार का, अगर किसी भी प्रकार के अधिकार का आपका हनन होगा इस मूल अधिकार में, तो आप संवैधानिक उपचारों के द्वारा मतलब कि आर्टिकल थर्टी टू के द्वारा आप सुप्रीम कोर्ट में केस दायर कर सकते हैं। और इसमें आपको पांच लेख प्राप्त हैं। जब मैं आपको इसको डीपली में बताऊंगी, जब मैं पार्ट टू मेरा आना आने वाला है जो कि समानता के अधिकार पे होगा, फिर ऐसे ऐसे मेरा पार्ट्स थ्री पार्ट फोर आता रहेगा। तो जब मैं संवैधानिक उपचारों पे आऊँगी तो मैं बताऊँगी कि उसमें कितने लेख हैं और किस तरह से अगर आपके प्रति आपके अधिकारों का हनन होता है तो किस तरीके से आप केस दायर कर सकते हैं, क्या-क्या सुविधाएं हैं आपको इसमें। फ्रेंड्स, बता दूं कि जो ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार है ना, इसे हमारे ये जो मौलिक अधिकार प्राप्त हैं उसे आ, सभी मूल अधिकारों की आत्मा कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, पार्ट वन हमारा fundamental rights अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको ऐसे ही हमारे फैक्ट्स एंड इंग्लिश के वीडियोस चाहिए तो please subscribe our channel, like, share and thank you.